आज हम इस वीडियो थर्टीन सी में एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू का question number five six seven and question number eight solve करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में सिंपल है, on a squared paper sketch the following. Square paper को स्केच करना है, ठीक है। A triangle with a horizontal line of symmetry but no vertical line of symmetry. कहने का मीन समझो यहाँ क्या कह रहे हैं, आपको ड्रा फिगर्स ड्रा करना है। कैसे करना है इसको देखते हैं एक बार, कैसे करना है। देखो ये कह रहे हैं वर्टिकल, क्या कह रहे हैं हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल ये होती है, ध्यान रखना। और एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है ऐसे, और इसको स्केल से करें तभी बेस्ट है, वरना तो थोड़ा सा अलग हो जाएगा ऐसे, ठीक। और ये साइड इस साइड के इक्वल होगी, क्लियर। कहने का मीन्स ऐसा है, यहाँ ए बोल दो और ये बी डैश, ठीक, ये बी है, ये सी है, इसका जस्ट सिमेट्रिक ये वाला पार्ट है, ठीक। ये क्या है, लाइन ऑफ सिमेट्री है एल। इस तरह से पार्ट नंबर बी सॉल्व करते हैं। बी में कह रहे हैं a quadrilateral with a both with both horizontal and vertical lines of symmetry. तो उसमें बहुत सिंपल है। सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इस तरह से स्केच करना है कि क्वाड्रिलेटरल देखो, तो इसमें हम सिर्फ और सिर्फ रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखते हैं इसको। क्वेश्चंस को समझें, क्वेश्चंस का कॉन्सेप्ट क्या है। अगर इस बात को आप समझते हो तो क्वेश्चंस वेरी सिंपल हो जाता है, और अगर आप इस बात को नहीं समझते हो तो क्वेश्चन नहीं, फिर आप लोग नहीं समझ पाएंगे, क्वेश्चन ही नहीं समझ पाएंगे, फिर आंसर क्या उसका करेंगे आप लोग, कर भी लोगे लेकिन फिर भूल जाओगे दो, दो दिन बाद, ठीक है। इस तरह से ये एक तो लाइन ऑफ सिमेट्री होगी, ये वर्टिकल होगी और ये हॉरिजॉन्टल, इसे बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्री मीन्स होता है रेक्टेंगल। इस तरह से रेक्टेंगल करेंगे ड्रा ताकि उसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों लाइन से ड्रा हो सके। तो ये एल वन बोल दो और ये एल टू, इस तरह से करना है। कर सकते हैं आप लोग, सिंपल है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप लोग ना कर सकें इसमें। फिर इसका सी पार्ट है, a quadrilateral with a horizontal line of symmetry, no vertical lines of symmetry, कोई वर्टिकल लाइन्स नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए क्या करेंगे आप लोग, <clears throat> और ओनली हॉरिजॉन्टल लाइन होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? हॉरिजॉन्टल लाइन होना चाहिए, तो लाइन ऑफ सिमेट्री होना चाहिए। तो आप लोग क्या करेंगे इसके लिए, इसमें सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप लोग एक काम ये करें कि इसको ऐसे रखना होगा, इसको यहाँ से, ये क्वाड्रिलेटर है, इसको ए बी बी डैश और सी एल वन ऐसे करना है। इसके बाद आपको डी पार्ट, ई पार्ट ये आपको होमवर्क में सॉल्व करने हैं। कर सकते हो आप लोग। कोई डाउट या क्वेश्चंस पुटअप करना हो तो आप हमसे क्लियर कर सकते हो। ठीक, इसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में वेरी सिंपल है, कुछ नहीं करना है आपको, कुछ भी नहीं करना है, आपको ओनली समझना है। क्या समझना है? Trace each figure and draw the line of symmetry if any. आपको फिगर दिया है, अब इस फिगर में कोई भी, इस फिगर में जो फिगर दिया है इस फिगर में कोई भी लाइन ऑफ सिमेट्री है ही नहीं, तो यहाँ मना कर दो आप लोग, पहले ही मना कर दो नो लाइंस। इसका पहले में आंसर है नो लाइंस, कोई लाइन ऑफ सिमेट्री इसमें है। अच्छा, इस वाले बात पार्ट में बात करते हैं तो एक तो लाइन ऑफ सिमेट्री ये हो जाएगी, कौन सी हो जाएगी? एक तो ये हो जाएगी और एक होगी ये वाली, यहाँ से। इसको एल वन बोल दो और इसको, इसको एल टू बोल दो, ठीक है, इसको एल टू। तो यहाँ कितना लिख लेंगे इसमें, इसमें लिखना आप लोग टू लाइंस, कितनी है? टू लाइंस। इसमें देखो इस वाली फिगर में एक तो, एक तो ये होगी, ठीक, एक ये होगी, दो हो गई, एक ये, तीन, एक ये, चार। तो L one, L two, L three, L four. तो यहाँ लिखना फोर लाइंस, कितनी होंगी? फोर लाइंस, ठीक। इसमें भी अब जैसे अलग फिगर है, इसमें डी वाले पार्ट की बात करते हैं, तो डी वाले पार्ट में भी टू लाइंस होंगी, एक तो ये हो गई और एक ये हो गई, तो इसमें कितनी होंगी? दो, एल वन और एल टू, टू लाइंस, ठीक। इसमें ओनली वन लाइंस होगी, कितनी होगी? ओनली वन लाइन। इसमें कितनी होगी? ओनली वन लाइन, तो इसलिए वन लाइन ऑफ सिमेट्री होगी। कहना क्या मैं समझो, हम समझा रहे हैं आपको, नहीं तो आप कंफ्यूज आ जाएंगे, ठीक है। हम्म, एक तो लाइन ये होगी, एक लाइन ये होगी, दो, एक लाइन ये हो गई, थ्री, और एक लाइन ये हो गई, फोर, फोर। तो L one, L two, L three और एल फोर, कितनी लाइंस होंगी इसमें? फोर लाइंस ऑफ सिमेट्री है। इस तरह से क्वेश्चन सिक्स सॉल्व करना है, क्लियर। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको समझना है और समझकर आपको आंसर देना है, बिना समझे तो आंसर नहीं देंगे आप लोग। हाँ, इसमें कुछ ऐसा है कि आपको फिगर दिया और सॉल्व करना है, ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले सॉल्यूशन को लेंगे हम लोग। तो क्वेश्चन में ये कह रहे हैं, consider the letters of English alphabet A to Z, list among them the letters which have vertical lines of symmetry. तो वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री कौन सी है? तो वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री होती हैं, आप लोग पहले आप समझो कहना क्या चाह रहे हैं, वर्टिकल लाइंस। अब हम आपको समझा रहे हैं, इसको समझना आपको ज़रूरी है। ज़रूरी यह है, देखो जैसे ए है, अगर इस ए को अगर यहाँ से कट किया जाए, यहाँ से अगर लाइन ऑफ सिमेट्री खींची जाए, यहाँ से ड्रा की जाए, तो आधा इधर होगा, आधा इधर होगा। ऐसी ए के बाद बात करते हैं एच की। अगर एच को अगर यहाँ से ड्रा की जाए लाइन ऑफ सिमेट्री तो आधा इधर होगा, आधा इधर होगा। समझ रहे हैं आप लोग। एम है, एम को यहाँ से, तो ये क्या है, ये लाइन्स वर्टिकल है। क्या है? वर्टिकल। तो ऐसे कौन से लेटर्स हैं जिन पर लाइन ऑफ सिमेट्री वर्टिकल हम लोग ड्रा कर सकते हैं? इतना आपको क्वेश्चंस में सॉल्व करना है, समझाना है, समझ रहे हो आप। तो ऐसे लेटर्स कौन कौन से होते हैं? एक तो ए होता है, एच होता है, आई होता है, एम होता है, ओ होता है, टी होता है, यू होता है, वी होता है, डब्लू होता है, एक्स होता है और वाई होता है। ऐसे कौन कौन से लेटर्स हैं जिनमें हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री आप लोग ड्रा कर सकते हैं? तो ऐसे ऐसे लेटर्स होते हैं ऐसे लेटर्स कौन कौन से होते हैं? बी होती है, अगर बी को यहाँ से करेंगे तो सी होता है, सी को ऐसे करेंगे, सी के बाद डी होता है, डी को ऐसे करेंगे, ठीक है, ई होता है और एच होता है, एच दोनों में है, आई होता है, आई भी शायद हाँ दोनों में है, के भी होता है, ठीक है, और के के बाद एक लेटर और होता है ओ। ओ को चाहें आप लोग कैसे कर सकते हैं, ओ होता है और एक्स होता है। एक्स को ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, ये दोनों में कॉमन है, ठीक है। नो सिमेट्री ऑफ लाइंस कौन कौन से लेटर्स हैं जिनमें आप लोग no lines of symmetry draw नहीं कर सकते, तो नो लाइंस ऑफ सिमेट्री, तो वो लेटर्स भी हम लोग यहाँ शो करेंगे। कौन कौन से हैं? एफ होता है, जी होता है, जे होता है, एन होता है, पी होता है, यू होता है, आर होता है, एस होता है और जेड होता है। इतना आपको सॉल्व करना है। फिर हम क्वेश्चन नंबर एट आपको होमवर्क में सॉल्व करना है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, और यहीं हमारी वीडियो का एंड होता है। और इसके साथ एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू को हम सॉल्व कर चुके हैं आज, ठीक। कल से हम एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट थ्री सॉल्व करेंगे, ठीक। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर इसमें वीडियो में कोई क्वेश्चंस या डाउट हो तो आप लोग मुझसे क्लियर कर सकते हो।